नमस्ते दोस्तों, मेरी yummy rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ चावल की आटे की स्वीट रेसिपी, दूध वाला पीठा। बहुत अच्छी, बिना तेल घी की बनती है और बहुत ही सॉफ्ट तैयार होती है। इसे हमने मावे की फिलिंग और गजक की फिलिंग से बनाई है। गजक की फिलिंग तो हमने अपने आप ही ट्राई किया है, लेकिन काफ़ी अच्छी बनी। आप भी इसे अपने पसंद की फिलिंग से बना सकते हैं। गुड़ और अलसी की फिलिंग भी करके बनाई जाती है। इसे ठंड में खाया जाता है और गर्मा गर्म काफ़ी टेस्टी लगता है। दोस्तों, मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। सामान बताते हैं। चावल का आटा 300 ग्राम, वन टीस्पून दूध के अंदर केसर का 10 से 12 धागा लिया हुआ है, टू टीस्पून काजू चॉप किया हुआ, वन टीस्पून किशमिश, वन टीस्पून पिस्ता चॉप किया हुआ, टू टीस्पून बादाम, इलायची पाउडर हाफ टी स्पून, सिक्स से सेवन टीस्पून शुगर पाउडर, मावा आधी कटोरी है। आटा को लगा लेते हैं। उबला हुआ गर्म पानी लेना है और उसे आटे में मिक्स करनी है। आप इस तरह से मिक्स कर दीजिए, धीरे धीरे पानी डाल के। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, ये आटा गीला हो जाए ऐसा नहीं डालना है, बहुत थोड़ा थोड़ा पानी डालना है। गर्म पानी मिक्स करने के बाद इसे थोड़ी देर के लिए ढक के रेस्ट पे रख देना है। फिर बाद में इसे ठंडे पानी से, हल्का सा ठंडे पानी भी आप डाल सकते हैं और उससे आटा तैयार कर सकते हैं, या तो फिर अगर गर्म पानी से ही तैयार हो जाता है तो फिर ठंडा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। बहुत गीला नहीं और बहुत कड़क भी नहीं, बीच बीच का आटा तैयार करना है इस तरह का। आटा तैयार हो गया। अब मावा बना लेते हैं। मावे को कढ़ाई में डालते हैं, हल्का सा गर्म करते हैं और ड्राई फ्रूट वगैरह डाल देते हैं थोड़ा थोड़ा।
हल्का सा इलायची पाउडर भी डाल देते हैं और उसे मिक्स कर देते हैं। शुगर पाउडर भी ऐड कर देते हैं। अभी मावा तैयार हो गया, इसे निकाल लेते हैं। अब आटे का लोई बराबर बराबर ले लेते हैं और इस तरह से अच्छी तरह से गोल बना लेते हैं पहले उसका शेप को, और फिर इस तरह से बीच में करते हुए और इसमें मावा का फिलिंग डाल के अच्छी तरह से डाल लीजिए और फिर इसे पैच कर देते हैं। फिर उसे हल्के हाथ से गोल कर लीजिए। इस तरह से बना लेना है। देखिए इस तरह से बना लीजिए, सारे तैयार कर लीजिए। और गजक लेते हैं, गुड़ वाली गजक है ये। अब इसे टुकड़ा टुकड़ा कर लेते हैं। अब आटा लेते हैं और जिस तरह से मावा की फिलिंग भरे थे उसी तरह से गजक की फिलिंग भर के और गोला तैयार कर लेते हैं। इस तरह से अंदर डाल के पैच कीजिए और हल्के हाथ से गोले को बना दीजिए इस तरह से। इस तरह से सारा तैयार कर लेते हैं। अब कोई भी बर्तन में आप पानी डालिए जिसमें ये गोला अच्छी तरह से डूब जाए और जब वो उबलने लग जाए फिर उसमें इस गोले को ऐड कर दीजिए।
इसे डाल दीजिए अच्छी तरह से, जितना भी आ सके उतना। अभी तो ये नीचे की तरफ़ चला गया है, लेकिन जब ये उबल जाएगा तो ये अपने आप ऊपर आ जाएगा। अब इसे ढक देते हैं। पंद्रह से बीस मिनट का टाइम लगेगा इसे तैयार होने में। ये देखिए ऊपर आ, आने लग गया, ऊपर आ गया है सारा, ये पक गए हैं। ये सारे ऊपर आ गए हैं। अब इसे निकाल लेते हैं। दूध को उबाल लेते हैं। गाढ़ा नहीं करना है दूध को, बस उबालना है। और अच्छी फैट वाले दूध लेनी है। और इसमें शुगर पाउडर ऐड कर देते हैं। आप अपने हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा जैसा मीठा खाना हो उस तरह से शुगर पाउडर डालते हैं। और बाकी सारे ड्राई फ्रूट वगैरह इसमें यूज कर लेते हैं, जितने बचे हुए थे वो सारे। और केसर वाला दूध भी डाल देते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसमें एक उबाल आने देते हैं। अब इसमें इस पीठे को डाल देते हैं। अब इसे इसमें रहते हुए पाँच मिनट के लिए उबालना है। अब ये तैयार हो गया है। अब इसे गर्मा गर्म बहुत टेस्टी लगता है खाने में। देखिए बिल्कुल तैयार हो गया है।